मध्यप्रदेश में उपचुनाव बीजेपी और कॉंग्रेस की प्रतिष्ठा का सवाल बन गया है सियम शिवराज अपनी सरकार को बचाने के जुगत में लगे है वही कॉंग्रेस चुनाव में जीत का परचम लहरा कर एक बार फिर सत्ता हासिल करना चाहती है इस चुनावी जग में दोनों दल अपने अपने दाओ चल रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस ने सिंध्या को सबक सिखाने के लिए सिंध्या का ही सहरा ले लिया है तो क्या है पार्टी का चुनावी प्लान? देखे इस रिपॉर्ट में मध्यप्रदेश में बीजेपी ने सिंधिया के सहारे अपनी सरकार तो बना ली लेकिन अब सिंधिया ही उसकी नईया डुबा सकते हैं जी हाँ कॉंग्रेस ने ग्वालियर चंबल में मुकाबले को सिंधिया बनाम सिंधिया बनाने की कोशिश तेज कर दी है राज्य में जिन 28 विधान सभग शेत्रों में उपचुनाव होने हैं उनमें से 16 शेत्र ग्वालियर चंबल इलाके से आते हैं और इस इलाके पर पूर्व केंद्रे मंतरी जोतिरादित्य सिंधिया और उनके परिवार का प्रभाव है सिंधिया ने कॉंग्रेस छोड़कर भाजपक अदामन थामा मगर कई उनके समर्थक ऐसे हैं जो अब भी कॉंग्रेस में हैं लिहाजा कॉंग्रिस ने ऐसे नेताओं को उम्मीदवार बनाकर सिंधिया बनाम सिंधिया मुकाबला बनाने की जुगत तेज कर दी है। कॉंग्रिस ने जौराख से पंकज उपाध्याई, ग्वालियर से सुनील शर्मा, मुंगावली से कनहिया राम लोधी और बमोरी से कनहिया लाल अगरवार को उम्मीदवार बनाया है। इन सभी के सिंधिया से नजदी किया जग जाहिर है। वालियर चंबल इलाके में सिंधिया को उनके ही पुराने समर्थकों के जरीए घिरने की कोशिश कर राजनितिक विशलेशकों का कहना है कि आगामी समय में उपचुनाव है और दोनों ही दलों के लिए जीत एहमियत रखती है। यही बज़ा है कि BJP जहां दल बदल करने वा रही है वही कॉंग्रेस सिंधिया के पुराने समर्थकों को उम्मीद्वार बनाने में नहीं ही चक रही है। वास्तम में दोनों दलों के लिए चुनाव महतुपूर्ण है इसलिए वो जीत के लिए हर सियासी दाओं पेच चल रही है। वही कॉंग्रेस की प्रवक्ता अज और वो नेता नहीं गए इसका मतलब साफ है कि वो सच्चे कॉंग्रेसी है। अब कॉंग्रेस ने उपचुनाव में वफदार बनाम गद्दार का घमसान छेड़ दिया है। कॉंग्रेस इसी के सहरे चुनावी मैदान में उतर गई है। कॉंग्रेस का ये प्लान कहीं न कही सिंधिया पर भारी पड़ सकता है अब देखना होगा कि सिंधिया बनाम सिंधिया का मुकाबला कैसा होगा डिवी लाइव की रिपोर्ट